दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरह से font size and display size की सेटिंग कर सकते हो। अब फ़ॉन्ट साइज़ क्या होता है, जो भी फ़ॉन्ट आप देख रहे हो या किसी भी जगह पे फ़ॉन्ट जब आप देखते हो तो ये आपका फ़ॉन्ट साइज़ होता है। और जिस ट्रे में होता है, जैसे कि मैं आपको अगर मैसेज दिखा दूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मैसेज का एक ट्रे होता है, ओके, तो ट्रे होता है और इसके अंदर टेक्स्ट होता है। तो ये अगर Display size की बात करोगे तो Display size तो मेन तो वही रहेगा, लेकिन आपको ना बड़ा बड़ा दिखेगा टेक्स्ट और आइकन वाइकन सबको साथ में। तो किस तरह से आप चेंज कर सकते हो, देखो इसके लिए आपको क्या करना है कि ऐसे चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद ना आपको यहाँ पे पर्सनलाइजेशन का ऑप्शन दिखता है, पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पे चले जाना है और इसके बाद आपको फ़ॉन्ट एंड Display size पे जाना है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे, यहाँ पे ये देख लो, जैसे कि मैं ये वाला कर लेता हूँ, तो यहाँ पे रोबोटो है, यहाँ पे ये है। तो फ़ॉन्ट चेंज स्टाइल कैसे करना है या फ्री में फ़ॉन्ट स्टाइल कैसे चेंज कर सकते हो, या फिर आपका फ्री वाला फ़ॉन्ट नहीं शो कर रहा है तो कैसे आप फ्री में फ़ॉन्ट कर सकते हो, इसके लिए फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज वाली वीडियो देख लीजिएगा। अब यहाँ पे तो मैं ये बताऊंगा कि ये वो रोबोटो है, आपका डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट ही है, और यहाँ पे अगर फ़ॉन्ट साइज़ आपको इंक्रीज करना है तो जितना आप इंक्रीज करके रखना चाहते हो उतना आप कर सकते हो। देखो मैं तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिफ़ॉल्ट तो नहीं रखता हूँ, मैं मीडियम करके रखता हूँ। और अगर आप चाहो तो आप इसको ना बढ़ा करके अगर डायरेक्ट आप Display size increase करना चाहो तो ये ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि फिर आइकन वाइकन का साइज़ के साथ ही पूरा इंक्रीज हो जाता है, डिस्प्ले आपको बड़ा बड़ा अपीयर होता है। ओके, तो इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो। रही बात कुछ और भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि अगर आप दूसरा फ़ोन को सेलेक्ट करते हो तो उसमें आप ये, ये भी सेट कर सकते हो कि, अ, जो फ़ॉन्ट वेट होता है वो एडेप्टिव होता है, यानी कि डिस्प्ले के अकॉर्डिंग, और बाकी, अ, कितना दिखना चाहिए। जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं मेरा फ़ॉन्ट बहुत धीम, मतलब हल्का हल्का दिख रहा है, तो उसको आप वेट इंक्रीज कर सकते हो चाहो तो। ये भी एक तरह का डिफ़ॉल्ट ही होता है, लेकिन वेट आप थोड़ा इसको हैवी कर सकते हो। ओके, फिर अप्लाई कर सकते हो। एनी टाइम जब आपको पसंद नहीं आ रहा है, अगर फ़ोन डिस्प्ले फ़ॉन्ट आपको वो करना है तो आप रोबोटो पे जाओ और यहाँ पे जाने के बाद ये वाला जो है ना, ये डिफ़ॉल्ट पे कर दो, यहाँ पे लिखा हुआ होता है, और इसको आप ये देखो डिफ़ॉल्ट पे कर दो या फिर इससे बड़ा पे कर दो, तो डिफ़ॉल्ट कर दिया, अप्लाई कर दिया। तो इस तरह से कभी भी डिफ़ॉल्ट भी सेट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।